Dear student, welcome to RCI Edu Hub Bansur online classes. आज हम डिस्कस करते हैं accuracy एंड precision. तो ये दोनों ही क्या होते हैं, इनको समझते हैं। तो देखो, accuracy का मतलब होता है, पहले इसको एक बार समझो ये है क्या। सपोज that अपने पास एक कोई रोड है, ये रोड है, इस रोड की एक्चुअल जो लेंथ है,
अपने पास यहाँ पर क्या फॉर्मेशन है बेटा, फॉर्मेशन। ये 3 स्टेप में आपकी मैकेनिज्म कंप्लीट होती है। फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, एक्टिवेशन एनर्जी का फॉर्मेशन होता है।
एक्चुअल लेंथ या फिर स्टैंडर्ड लेंथ, सपोज that ये है 9.8 मीटर।
सेकंड स्टेप में क्या होता है, कार्ब कैटायन का फॉर्मेशन होता है।
क्लियर है?
थर्ड स्टेप में क्या होता है आपका
अब आप लोगों को बोला जाता है कि भाई इसकी लेंथ आप लोग मेजर करो।
3 स्टेप में आपकी
क्लियर है? जैसे सपोज that तीन स्टूडेंटों को बोला गया कि भाई इसकी लेंथ आप लोग मेजर करो, तो फर्स्ट स्टूडेंट ने क्या किया, इसकी लेंथ मेजर की 9.72 मीटर।
अगर 413 है तो वहां पर क्या फॉर्मेशन होगा आपका, क्या फॉर्मेशन होगा,
उसके बाद जो नेक्स्ट स्टूडेंट है उसने इसकी लेंथ मेजर की 9.6 मीटर, और एक स्टूडेंट ने इसकी जो लेंथ है उसको मेजर किया
क्लियर है बेटा। अब यहाँ पर अगर अपने पास में 1 डिग्री, 2 डिग्री और 3 डिग्री क्या गिवन हो अल्कोहल क्या गिवन बेटा, अल्कोहल। उस कंडीशन में इन तीनों की reactivity towards the desired of alcohol तो आप क्या होगा,
10.8 मीटर। क्लियर है? अब आपसे पूछा जाता है कि भाई किस स्टूडेंट ने अच्छा मेजर किया, तो आंसर है, देखो अपनी जो ट्रू वैल्यू है ये है 9.8 मीटर।
क्या होना चाहिए आपका, 1 degree, 2 degree, 3 degree alcohol reactivity towards formation of alcohol क्या होना ये होगी आपकी 3 degree, 2 degree, 1 degree.
एक्चुअल में तो इसकी लेंथ इतनी थी, लेकिन first वाले स्टूडेंट ने उसको इतना मेजर किया, सेकंड वाले ने उसको इतना मेजर किया, थर्ड वाले ने उसको इतना मेजर किया। तो किसने एक्यूरेट मेजर किया? तो accuracy जो है, accuracy का मतलब ये होता है कि अपनी जो true value होती है या एक्चुअल वैल्यू होती है उसके हम कितने पास गए।
Reason stability
क्लियर है कि नहीं?
of carbocation.
तो उसके जितने हम पास जाएंगे इसका मतलब हम उतना ही एक्यूरेट हैं।
Clear है, due to stability of carbocation, इसका जो स्टेबिलिटी उसके क्या फॉर्मेशन होगा, कार्बोकैटायन, जिसका कार्बोकैटायन ज्यादा सबसे ज्यादा होगा होगा और उसका फॉर्मेशन करेगा।
क्लियर है? तो इस case में जो accuracy होगी वो इस फर्स्ट वाले स्टूडेंट की मैक्सिमम होगी, क्योंकि उसने उसके लगभग पास मेजर की है डिस्टेंस, जबकि इन्होंने जो डिस्टेंस मेजर की है वो इसकी कंपैरिजन में इससे काफी दूर है।
जो क्यूबा
तो accuracy का मतलब होता है डिग्री ऑफ क्लोजनेस, मतलब हम एक्चुअल वैल्यू के कितने पास तक पहुंचे। क्लियर है कि नहीं? तो ये है accuracy.
CSC यहाँ है आपको कंडेंसेट SC S आपका गिवन होगा 443
precision क्या होता है उसको भी समझते हैं। precision ये होता है, मान लो आप लोग जैसे एक तो सुनार का जो कांटा होता है जिससे वो वेट करता है किसी भी चीज का, एक अपना जो सब्जी वाला होता है उसका जो कांटा होता है उसमें देखो क्या डिफरेंस होता है।
और यहाँ पर A plus B, A reason दे रखा है आपको A plus B दे रखा है आपको 1, क्लियर, और आपको हिंट दे रखा है क्या,
मान लो ये सब्जी वाला है,
हिंट दे रखा है आपको कौन सा सेल
ये सब्जी वाला है और ये गोल्ड स्मिथ है, सुनार है, दोनों के पास वेट मशीन होती है।
है, सेट टू आप और करने की कोशिश करना।
तो ये जो सब्जी वाला है उसके पास जो वेट मशीन होती है वो मेजर करती है।
तो मेजर क्या होगा, माइनर क्या होगा, कहाँ कितना आपको होगा, कंडीशन मैं नहीं दे देता हूँ, यहाँ से भी हो सकती है, हो सकती है, सब आपके दो टाइप के प्रोडक्ट बनेंगे, आपको पता करना है मेजर कौन सा है, माइनर कौन सा है, हेल्प कौन है आपको
जैसे मान लो आपको 5.2 kg कोई चीज लेकर आनी है तो मेजर कर देती है। लेकिन ये जो गोल्ड स्मिथ है इसके पास जो वेट मशीन है वो आपको 5.231 इतने तक भी बता सकती है आगे की जो डिजिट है। क्लियर है कि नहीं? तो इस केस में हम ये बोलेंगे कि जो precision है वो इस वाले इक्विपमेंट का, इस वाले जो वेट मशीन का precision है वो ज़्यादा है।
करके। I hope होगी, सकते हो, डाउट नहीं होना आपको सारी की सारी चीज ऑन board क्लियर मिलती है।
precision ज़्यादा होने का मीनिंग ये है कि वो बहुत अच्छे से उसको मेजर कर पाएगा। क्लियर है कि नहीं? मतलब पॉइंटों में भी आसानी से उसको मेजर कर देगा। एग्जाम्पल से समझते हैं accuracy और precision क्या है। देखो वही रोड ले लेते हैं जिसकी एक्चुअल लेंथ है 9.8 मीटर। अब इसको अलग अलग डिवाइस से या इंस्ट्रूमेंट से इसको मेजर किया गया। तो फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट में इसकी जो लेंथ मेजर की वो मेजर की सपोज that 9.78 metre. Second instrument ने इसकी लेंथ मेजर की 9.542 मीटर। थर्ड वाले इंस्ट्रूमेंट से जब हमने इसको मेजर किया उसने लेंथ मेजर की 9.3210 मीटर। क्लियर है कि नहीं? तो आपसे अगर पूछा जाए कि किसकी accuracy ज्यादा है, किसने एक्यूरेट मेजर किया, तो आंसर है एक्यूरेट ये है, क्योंकि ये अपनी ट्रू वैल्यू के सबसे पास है, ये वाली जो रीडिंग है। तो ये तो है एक्यूरेट मेजरमेंट इस इक्विपमेंट ने, इस इक्विपमेंट की जो accuracy है वो तीनों की कंपैरिजन में ज़्यादा है, मैक्सिमम है। क्लियर है कि नहीं? लेकिन ये वाला जो इक्विपमेंट है देखो इसने पॉइंट के बाद 4 डिजिट तक मेजर किया है, तो इस केस में हम ये कहेंगे जो precision है वो इस वाले इक्विपमेंट का अच्छा है। क्लियर है कि नहीं? क्योंकि पॉइंटों में भी बहुत ज़्यादा डिजिट तक मेजर कर रहा है। क्लियर है कि नहीं? तो ध्यान रखना कोई भी इक्विपमेंट एक्यूरेट हो तो उसकी precision अच्छी होगी, ये कोई ज़रूरी नहीं है। और हो सकता है कोई इक्विपमेंट ऐसा भी हो जो एक्यूरेट भी हो और precision भी हो, प्रिसाइज भी हो। जैसे मान लो एक और इक्विपमेंट हम लेकर आते और उसने मेजर वैल्यू की 9.7821, तो ये जो इक्विपमेंट है फोर्थ वाला, ये एक्यूरेट भी है और ये प्रिसाइज भी है। क्लियर है कि नहीं? क्योंकि इसने क्लोज वैल्यू के लगभग ही मेजर किया है और साथ में काफी डिजिट तक भी ये मेजर कर रहा है। तो ये है accuracy and precision. Clear है कि नहीं?
नेक्स्ट एग्जांपल की अगर हम बात करें accuracy और precision को समझने के लिए, तो देखो यहाँ पर अपने पास दो क्लॉक हैं, एक क्लॉक 1 है और एक क्लॉक 2 है। सपोज that अभी जो टाइम है ये 3:15 0 हुआ है, मतलब 3:15 हो चुकी है और 0 सेकंड अभी। तो दोनों घड़ी में हमने देखा तो इसने टाइम बताया 3:15, इसने बताया 3:13 और 2 सेकंड भी बता रहा है, 3:13 और 2 सेकंड। इसने केवल अपने को बताया कि भाई 3:15 हो गई है। तो आपको बताना है कि कौन सी घड़ी एक्यूरेट है और कौन से वाली जो क्लॉक की, कौन सी क्लॉक अधिक प्रिसाइज है। तो बताओ क्या होगा इसका आंसर। तो देखो एक्यूरेट जो टाइम है वो ये बता रही है, क्योंकि उसने तो 3:13 बताए हैं, इसने 3:15 बताए हैं, तो एक्यूरेट तो ये बता रही है, तो ये accurate है।
Hello students, welcome to RCI Education Hub online class.
but precise कौन है ज्यादा, क्योंकि देखो ये second को भी बता रही है 3:13 2 सेकंड, तो हम ये कहेंगे ये जो घड़ी है ये मोर प्रिसाइज है।
Yes students, पिछले लेक्चर में जो भी डिस्कस किया था वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमोशन, हमने थ्योरी प्लस डायग्राम के बारे में कंप्लीटली एक्सप्लेन किया।
क्लियर है? तो ये डिफरेंस होता है प्रिसाइज और accuracy में।
अब यहाँ पे अपन ने था कि जो रेज होती है उसी में आपकी नेगेटिव पार्टिकल जो होते हैं
क्लियर है कि नहीं? तो इस दोनों एग्जाम्पल से आप अच्छे से समझ गए होंगे कि प्रिसाइज क्या होता है और accuracy क्या होती है।
वो मूवमेंट होती है।
लिस्ट काउंट, तो देखो लिस्ट काउंट जो होता है वो इंस्ट्रूमेंट का होता है जिसकी हेल्प से हम कोई भी चीज़ मेजर करते हैं, चाहे वो स्केल हो या फिर और कोई इंस्ट्रूमेंट हो, लाइक एमीटर हो, वोल्ट मीटर हो।
मशीन मशीन बनेगी, मशीन को क्या करता है, ये रोटेट करेगा। कर रहा है क्या हो रहा है, रोटेट हो रही है। क्या है,
तो हर इक्विपमेंट का एक लिस्ट काउंट होता है। लिस्ट काउंट का मतलब ये होता है कि वो जो इक्विपमेंट है या इंस्ट्रूमेंट है
इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक डिफ्लेक्शन। यहाँ पर अगर अपन देखो ध्यान दीजिए, इसके प्रोपोगेशन पाथ में अपन ने क्या किया, इलेक्ट्रिकल मूवमेंट का चेंजेस होगा या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज क्या होगी, डिफ्लेक्ट होगी।
वो कम से कम कितनी वैल्यू मेजर कर सकता है, स्मॉलेस्ट मेजर्ड वैल्यू,
क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज क्या होगी,
कितनी सबसे छोटी वैल्यू को वो मेजर कर सकता है, तो उसको हम कहते हैं लिस्ट काउंट।
पाथ से ये अप या डाउन क्या होंगी, डिफ्लेक्ट होंगी।
जैसे अपना जो स्केल होता है, आपके पास जो स्केल है उसमें कुछ ऐसा बना होता है, देखो
और अपन ने यहाँ पर ये कंसेप्ट में किया मैग्नेटिक जानते हो,
यहाँ पर होता है 1 centimetre, 2 centimetre, 3 centimetre and 4 centimetre.
तब भी क्या होगा, ये अपने पाथ से क्या होगी, डिफ्लेक्ट होगी।
उसके बाद यहाँ पर ये डिवीजन बने होते हैं, 10 डिवीजन होते हैं यहाँ पर, 1 2 3 4 5,
अपन ने इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक क्या होती है, डिफ्लेक्शन पार्ट्स में डिफ्लेक्ट होती है, अपने पाथ से ये क्या हो जाती है, डिस्टर्ब हो जाती है।
सपोज that यहाँ पर है 1,
हीटिंग इफेक्ट, अगर यहाँ पर अपन क्या करें, कोई मेटल की मेटल यहाँ पर तो मेटल चलते हैं, उसके बार बार अगर वो अप्लाई करती है करंट चलाएगी तो उसके आपका यानी सीट क्या हो जाएगी आपकी गर्म, सीट क्या हो जाएगी गर्म,
ठीक है। तो इस स्केल की हेल्प से हम मिनिमम कितनी वैल्यू मेजर कर सकते हैं, तो आंसर है, देखो ये यहाँ तक मेजर कर सकता है कोई भी चीज को, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी। देखो ये पूरा 10 सेंटीमीटर, सॉरी 1 सेंटीमीटर है, तो 10 डिवीजन का मतलब है 1 सेंटीमीटर। तो इसका जो 1 डिवीजन है ये बताएगा अपने को 1/10 सेंटीमीटर, तो that is 0.1 centimetre.
क्लियर। next अपन ने do not depend on electrode and nature of electrode आप मौजूद है, कोई सी में ले सकते हो, कोई
तो हम ये बोलेंगे इस स्केल का जो लिस्ट count है वो है 0.1 सेंटीमीटर। तो क्लियर हो गया होगा कि जो लिस्ट काउंट क्या होता है। लिस्ट काउंट होता है किसी भी इक्विपमेंट के द्वारा मेजर की गई स्मॉलेस्ट वैल्यू, उसको हम बोलते हैं लिस्ट काउंट।
भी हाँ कोई भी हो सकता है। का
और आपने देखा होगा जैसे एमीटर अगर आपने देखा हो
रखा है, ये टी शेप का ले रखा है, किसी का भी ले रखा है, कोई इफेक्ट नहीं होगा।
उसमें भी कुछ इस टाइप से रीडिंग बनी होती है, ये नीडल होती है उसकी, यहाँ पर 1 2 3 4, क्लियर है कि नहीं?
नेचर ऑफ गैस, इसके अंदर जो मसाज ट्यूब के अंदर अपन ने गैस फिल कर रखी है, वो गैस आपकी कोई सी हो हर गैस में चल सकता है।
तो ये जो करंट है यहाँ से 0 से स्टार्ट कर लेते हैं, 0 1
जैसे हाइड्रोजन है, चाहे वो आपकी नाइट्रोजन है, चाहे वो हीलियम है, कोई सी भी गैस अपन यहाँ पे ले सकते हैं।
2 3। तो देखो 1 एम्पियर यहाँ पर जब अपनी needle ऐसे घूमकर इधर आ जाएगी तो हम बोलेंगे ये 1 एम्पियर हो गया है।
Properties do not depend on electrode and
इसके बीच में अगर सपोज that 30 division है, 1 2 3 4 5, ये सपोज that 0 और 1 के बीच में 30 डिवीजन है, तो इसका जो एक डिवीजन है उसकी वैल्यू क्या होगी, that is least count of this equipment.
Affected by photographic plates. अगर अपन ने यहाँ पर क्या लगा दी, फोटोग्राफिक प्लेट लगा दी, तो क्या होगा, इसका पाथ में क्या हो जाएगा, हो जाएगा।
Suppose that 30 जो डिवीजन है
अपन यहाँ पर लगा देंगे तो उसका पाथ क्या होगा, इफेक्ट हो जाएगा।
ये शो कर रहा है, 30 डिवीजन शो करते हैं 1 एम्पियर करंट को, तो इसका एक डिवीजन जो होगा ये शो करेगा 1/30 एम्पियर करंट, तो ये हो जाएगा इसका least count 1/30 ampere.
मिरर प्रोजेक्शन पॉइंट से जिसे अपन ने कहते हैं कंस्ट्रक्ट किया, प्रॉपर्टीज ऑफ कैथोड रेज को डिस्कस किया। फाइनली यहाँ पर ये क्या है, Negative.
Clear है? Thank you.